Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों, आज की वीडियो में न्यू रिक्रूटमेंट की डिस्कस करने वाले हैं, जो कि वैकेंसीज आउट की गई है असम राइफल से। That is great opportunity guys. Assam rifle से पोस्ट 1380 पोस्ट के लिए रिक्रूटमेंट निकल के आ रही है, जिसे कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। अच्छी खासी परमानेंट जॉब्स की वैकेंसीज है, जो कि एक रैली टाइप के होने वाली है, क्योंकि इतनी बड़ी भर्ती है गाइस। और यहाँ पे असम राइफल से रैली निकलती है। रैली कब होने वाली है, अप्लाई कैसे करना है, जहाँ पर एक Short Notice जारी किया गया है। हम Short Notice के जरिए टोटली डिस्कस करने वाले हैं कि कौन-कौन सी पोस्ट पर, कितनी पोस्ट पर वैकेंसीज आउट की गई है और किस पोस्ट के लिए क्या योग्यता आपकी होनी चाहिए, then salary, age limit, selection process, application process वगैरह। ओके, तो चलिए डिटेल नोटिफिकेशन वाइज चर्चा करने वाले हैं कि कौन-कौन से लोग एलिजिबल हैं। स्टार्ट करते हैं वीडियोस को। इससे पहले रिक्वेस्टेड होगी चैनल पे अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं so please do subscribe and hit the bell icon, ताकि इसी तरह लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स के अपडेट आपको बराबर मिलते रहे। तो ये गाइस Short Notice है जो कि ऑफिशियल जारी की गई है office of the director general Assam Rifles, जिसका हेडक्वार्टर शिलोंग होता है। आ, यहीं से वैकेंसीज निकाली गई है। आ, Assam rifle technical and tradesman की पोस्ट है, तो जो टोटली पोस्ट है आपका लगभग लगभग टेक्निकल होने वाली है। देन ट्रेड्समैन है तो ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। एक रिक्रूटमेंट रैली 2022 की Assam rifle technical and tradesman recruitment rally जो कि टेंटेटिव शेड्यूल की जाएगी। ये रैली 1 सितंबर 2022 को onward for enrolment into group B and group C की पोस्ट है। अगेन 1380 वैकेंसीज यहाँ पर निकाली गई है, जहाँ पर invited candidate male and female all India के यहाँ पर trade and various post wise apply कर सकते हैं। चलिए पोस्ट डिस्कस करें तो सबसे पहला पोस्ट है ब्रिज एंड रोड की, जो कि ब्रिज होते हैं ना और रोडवेज होता है। आपको पता चल गया होगा कि असम राइफल्स में काफ़ी सीढ़ी नुमा होता है रास्ता, जैसे कि काफ़ी काफ़ी जैसे यहाँ पर है, तो उसके हिसाब से ब्रिज एंड रोड के लिए वैकेंसी है 17 पोस्ट पर। देन क्लर्क की वैकेंसीज निकाली गई है दो सौ सतासी पोस्ट पर, तो अच्छी खासी क्लर्क की भी रिक्रूटमेंट है। रिलीजियस टीचर की वैकेंसी है 9। सर ये रिलीजियस टीचर क्या होता है? मतलब जैसे कि अलग-अलग आपकी जितने भी धर्म है उन सब के लिए एक टीचर्स यहाँ पर ऑर्गेनाइज की जाती है और ये असम राइफल ज़्यादातर करती है, तो इसके लिए भी वैकेंसीज है। ऑपरेटर रेडियो एंड लाइन के लिए सबसे ज़्यादा वैकेंसी है guys, operator radio and line के लिए, जो कि आईटीआई वाले अप्लाई कर सकते हैं। That is great opportunity for ITI students, बहुत ही अच्छी खासी वैकेंसी है। रेडियो मैकेनिक की वैकेंसी है 72 पोस्ट पर और आर्मर की वैकेंसी है 48 पोस्ट पर। लेबोरेटरी असिस्टेंट की 13 पोस्ट पर, नर्सिंग असिस्टेंट की 100 पोस्ट पर, उसके बाद वेटनरी फील्ड असिस्टेंट के लिए 10 पोस्ट पर, आया की वैकेंसी है पारामेडिकल में आ, वो भी 15 पोस्ट पर। देन वाशरमैन की वैकेंसी है 80 पोस्ट पर। कुछ समझ में आ चुका होगा कि कब का किसका किसका काम क्या, रेडियो मैकेनिक का क्या काम है, रेडियो बनाना हो गया, Radio operator, operator radio and line का क्या काम है, लाइन ऑपरेटर हो गया या फिर रेडियो ऑपरेटर हो गया, ये आपका सात सौ उनतीस पोस्ट पर निकाली गई है। वेटनरी फील्ड असिस्टेंट समझ में आ चुका होगा, नर्सिंग असिस्टेंट ये भी समझ में, लेबोरेटरी असिस्टेंट क्या, लैब में आपके जो होते हैं लेबोरेटरीज में वो असिस्टेंट के रूप में वर्क होता है, आया भी समझ में आ चुका होगा, और वाशरमैन भी समझ में आ चुका हो। सारी पोस्टें समझ आ चुकी है कि टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है तेरह सौ अस्सी पोस्ट पर, जिसकी ऑफिशियल यहाँ पर अपडेट जो नोटिफिकेशन आने वाली है, क्योंकि ऑफिशियल जो भी वर्क होगी, सॉरी ऑफिशियल जो भी डिटेल्स होगी ये सबसे पहले एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में पब्लिश की जाएगी। एंड जो अभी नज़दीक आने वाला है, कल पब्लिश नहीं की गई, कल मैंने देखा कि अगर पब्लिश हो जाए तो आपको ऑफिशियल बता दें, बट नेक्स्ट वीक यानी कि तीस अप्रैल तक इसकी आने की पॉसिबिलिटी है। चलिए अब इसमें क्वालिफिकेशंस डिस्कस कर लेते हैं। बात करें क्वालिफिकेशंस की तो ब्रिज एंड रोड के लिए जो वैकेंसी है टेंथ पास प्लस डिप्लोमा मांगी जाएगी सिविल इंजीनियर फॉर ब्रिज में, होपफुली ये सिविल इंजीनियर की ही मांगी जाएगी, ये कंफर्म है। उसके बाद क्लर्क की वैकेंसी है और क्लर्क में vacancy twelfth pass plus English typing thirty five word per minute and Hindi typing भी मांगी जाती है, तो ट्वेल्थ पास ही मांगी जाएगी, कोई भी एक्सपीरियंस नहीं चाहिए, किसी भी स्ट्रीम से ट्वेल्थ पास किए बंदा अप्लाई कर सकते हैं। रिलीजियस टीचर की इसमें ग्रेजुएट या फिर आपकी पीजी भी मांगी जा सकती है, रिलीजियस जो भी यहाँ पे सब्जेक्ट आने वाले हैं उसमें पोस्ट ग्रेजुएट या फिर मास्टर डिग्री मांगी जा सकती है। देखिए ये एक अनुमान है क्वालिफिकेशंस की, क्योंकि Short Notice है भैया, Short Notice के अनुसार ही हम आपको बता रहे हैं। जैसे ऑफिशियल आती है कुछ क्वालिफिकेशंस या फिर एक्सपीरियंस में चेंज हो सकती है, क्वालिफिकेशंस में तो ना के बराबर होगी। Okay, radio operator radio line की मैं बात करूँ, टेंथ प्लस आईटीआई मांगी गई, ये कन्फर्म है। और यहाँ पर ट्वेल्थ पास वाले भी नॉन मेडिकल से जो बिलोंग करते हैं अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन मुझे भी इसमें भी कम चांस है। आईटीआई वाले ज़रूर अप्लाई कर पाएंगे, टेंथ पास प्लस आईटीआई। अब इसमें एनएससी मांगी जाती है या फिर अप्रेंट एक्सपीरियंस, एक्सपीरियंस ये कुछ कहा नहीं जा सकता, बट आईटीआई की डिमांडेड यहाँ होगी। रेडियो मैकेनिक की टेंथ पास प्लस डिप्लोमा और यहाँ पर आईटीआई वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, और ये चीज़ें आने के बाद पता चलेगी। इसमें सब में जितनी एक्स्ट्रा अलावा और जितनी भी वैकेंसी है सब में tenth pass plus diploma apply कर पाएंगे। यहाँ पर टेंथ पास प्लस डिप्लोमा इसी में आएगी। वेटनरी असिस्टेंट में जो कि नर्सिंग मिडवाइफ में डिप्लोमा नर्सिंग किया वो अप्लाई कर सकता है, बीएससी नर्सिंग किया वो भी अप्लाई कर सकता है। देन यहीं पर नर्सिंग असिस्टेंट के लिए सब चीज़ में टेंथ पास ही चलेगा। ओके, तो क्वालिफिकेशंस यहाँ पे आप एक जो है मीडियम के तौर पे समझ चुके होगे, क्योंकि ऑफिशियल नहीं है तो हर चीज़ सही डायरेक्शन में बताना आपको एक अनुमान की जैसा ही लगेगा, और बस इतना ही समझो। एज की मैं बात करूं तो 18 साल से लेकर 27 साल ये नॉर्मल रखी गई है, और किसी किसी पोस्ट में आपको 18-25 भी देखने को मिल सकती है। एज सब में आपको रिलैक्सेशन वगैरह सब कुछ मिलेगी। इसमें written test, skill test, rally है, तो आपको सब कुछ यहाँ पे करना होगा, उसके बाद ही आपकी सिलेक्शन होगी। और सैलरी बहुत ही अच्छी खासी मिलेगी।
सैलरी की टेंशन मत लेना, ऑफिशियल सैलरी सब कुछ बता दूंगा ऑफिशियल नोटिफिकेशन में। फिलहाल आप इतना ही जान लो। तो होपफुली गाइस ये डिटेल नोटिफिकेशन है, कुछ भी सॉरी मतलब ये Short Notification है और जो भी जानकारी दिया हूँ एज अ फैक्ट के रूप में आपको मिली होगी। कुछ भी डाउट हो आप बेझिझक कमेंट कर सकते हैं और वेट करते हैं इसकी ऑफिशियल नोटिस का। फिलहाल आप तैयारी स्टार्ट कर दो, क्वालिफिकेशन तो समझ में आ चुकी होगी। जब भी ऑफिशियल आए अप्लाई करने के लिए रेडी रहना। तो होपफुली गाइस वीडियो अच्छी लगी हो please like share and subscribe करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।